Hello friend, welcome to my channel J D science classes. J D science classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम CTET December 2019 का पेपर फर्स्ट मैथ का सॉल्व करेंगे। देखते हैं इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे। पहला क्वेश्चन पूछा, तीन ब्रांड ए, बी तथा सी के पेन क्रमशः 10, 12 और 24 के पैकेटों में उपलब्ध है। यदि एक दुकानदार को तीनों प्रकार के पेन समान संख्या में खरीद खरीदने हैं तो उस, उसके द्वारा उसके द्वारा खरीदने जाने वाले पैकेटों की न्यूनतम संख्या बताना है। देखिए, तो पहले इनका 10, 12 और 24 का एलसीएम लेंगे तो ये एलसीएम 120 निकल के आएगा, एलसीएम 120 निकल के आएगा। अब इन्हीं में से आपको इसको ए के जो है 10 है, बी के 12 है और सी के 24 पैकेटों में उपलब्ध है। तो अब उनको हम 120 बटे 10 करेंगे तो ये ए के निकल आएंगे। ए के कितने, 12, 12 पैकेट हो जाएगा। इसी प्रकार 120 बटे 12 करेंगे तो ये आपका बी के निकल आएंगे इक्वल टू 12 पैकेट। इसी, इसी प्रकार सी के निकालेंगे, 120 में 24 से डिवाइड करेंगे तो निकल के आएगा 5। तो ये इस प्रकार न्यूनतम जो संख्या होगी पैकेटों की 10, 12 का नंबर 12, बी के 10 हो जाएगा। तो ए के 12, बी के 10 और सी के 5। तो ऑप्शन नंबर देखिए, ये 4 नंबर इसका सर हो जाएगा। तो ए के न्यूनतम पैकेटों की संख्या बारह, बी के दस और सी के पाँच हो जाएगी। बस इनका एलसीएम निकाल के इन्हीं ए बी सी के जो दिए हैं दस, बारह और चौबीस से डिवाइड कर देंगे तो उन न्यूनतम पैकेटों की संख्या निकल आएगी। अगला क्वेश्चन देखिए, एक वर्ग की भुजा चार सेमी है, इसे काटकर चार बराबर वर्गों में विभाजित किया गया है। प्रत्येक प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल बताना है। तो प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल, तो, तो इसका आप एरिया निकाल लीजिए। वर्ग का क्षेत्रफल इक्वल टू होता है भुजा स्क्वायर, तो चार का स्क्वायर कर देंगे सोलह आ जाए। तो कह रहे हैं कि प्रत्येक छोटे वर्ग का क्षेत्रफल चार बराबर भागों में भी बांट देना है, तो इनको चार से डिवाइड कर दीजिए तो आंसर निकल के आएगा चार। तो इक्कीस का बत्तीस, बत्तीस नंबर क्वेश्चन का आंसर चार आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखिए कह रहा है, थर्टी थ्री कह रहे हैं कि सभी अभाज्य संख्याएँ विषम संख्याएँ हैं। तो सभी कह रहे हैं कि अभाज्य संख्याएँ, दो दो है सबसे छोटी अभाज्य संख्या है, कह रहे हैं कि ये क्या है, सभी विषम है, तो ये आपका ऑप्शन गलत हो जाए क्योंकि दो जो है सम संख्या भी होती है, तो ये गलत हो गया। तो कह रहे हैं कि अभाज्य संख्याएँ परिमित रूप से अनेक हैं, परिमित रूप से अनेक हैं, तो हाँ अनेक हैं, जैसे two three five seven eleven thirteen seventy, तो इस प्रकार अनंत तक जाएगा। तो कहने का मतलब ये वाला आपका सेकंड नंबर सही हो जाएगा, सेकंड नंबर सही हो जाएगा। तो अभाज्य संख्याएँ क्या होती हैं, जो स्वयं से कटती हैं और एक से कटती हैं, तो इनके दो ही गुणनखंड होते हैं, तो ऐसी संख्याओं को अभाज्य संख्याएँ कहते हैं। तो अभाज्य संख्याएँ बहुत होती हैं, तो ये सही है। तो अभाज्य संख्याओं के केवल दो गुणनखंड होते हैं, ये भी सही है, एक तो स्वयं होती है और एक वन होती है। एक अंक वाली केवल चार अभाज्य संख्याएँ हैं, हाँ केवल चार, ये भी सही है, क्योंकि दो तीन दो तीन दो, तीन, पाँच और सात, ये आपकी चार ही है तो ये भी सही है। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर कह रहे हैं इसमें नहीं पूछा है तो नहीं आपका ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। ये तीनों दो, तीन, चार ऑप्शन सही है, पहला ऑप्शन आपका गलत है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि सभी अभाज्य संख्याएँ विषम संख्याएँ होती हैं। नहीं, दो एक सम संख्या है जो कि विषम संख्या भी आती है और सम संख्या भी होती है, तो इस प्रकार ये ऑप्शन फर्स्ट तैंतीस का पहला हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। कह रहे हैं कि वह संख्या जो एक से दस तक सभी संख्याओं से विभाज्य होगी, तो कह रहे हैं कि वो तो यही एक संख्या, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस, तो इन संख्याओं के जब हम इनका एलसीएम निकाल लेंगे तो ये इसका जो है दस सौ पच्चीस सौ बीस आ जाएगा। इनका एलसीएम निकाल लीजिए तो ये सारी संख्याएँ क्या होंगी, सभी से विभाज्य होंगी। सभी संख्याएँ क्या होंगी, विभाज्य हो जाएँगी एक से लेके दस तक। वो नौ, एक से भी विभाज्य रहेगी, दो से, तीन से, चार से, पाँच से, नौ से, सात, आठ, सबसे विभाज्य हो जाएगी। तो इस प्रकार इनका एलसीएम एक से लेकर दस तक संख्याओं को निकालें तो पच्चीस सौ बीस आएगा और यही ये यही संख्याएँ जो हैं सभी संख्याओं से विभाज्य होगी। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखें। कह रहे हैं कि आयशा के पास केवल पाँच और दस के सिक्के हैं, यदि उसके पास सिक्कों की कुल संख्या पच्चीस पच्चीस और और रुपए एक सौ साठ का धन है तो उसके पास पाँच और दस के सिक्कों की संख्या कितनी है। तो कुल सिक्के उसके पास पच्चीस हैं और एक सौ कुल रुपए जो हैं एक सौ साठ रुपए हैं, तो उनके सिक्कों की संख्या बताना है। तो देखिए, तो इसको ऑप्शन से कर लीजिए। तो देखिए, तो पाँच इंटू एट्टीन पहले ऑप्शन से चेक कर रहे हैं, पहले ऑप्शन से चेक कर लीजिए। तो पाँच इंटू एट्टीन प्लस इनका सम क्या रहता है सेवन।
इंटू टेन कर दीजिए। तो इनका निकालेंगे तो अठारह पंचे नब्बे प्लस सात सत्तर, तो कह रहे हैं कि ना, तो इनके क्या टोटल धन के इक्वल होना चाहिए, तो इनको ऐड करेंगे नब्बे और सत्तर का तो कितना हो जाएगा एक सौ साठ। तो ये एक सौ साठ धन भी है, तो ऑप्शन नंबर इसमें पहला हो जाए। तो इसको ऑप्शन से आप चेक कर लेंगे, तो अठारह का पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे और दस को सात से इनको सम कर लेंगे। अगर इनके कुल धन के बराबर आ रहा है तो मतलब वही ऑप्शन आपका हो जाएगा। तो ऑप्शन पहले से चेक कर लीजिए। आइए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं। थर्टी सिक्स देखिए सिंप्लीफिकेशन है। तो पहले आप जानते हैं इसमें बॉडमास रूल लगा के, तो पहले इसमें डिवीजन कर दीजिए, तो ये सात त्रिक इक्कीस काट दीजिए, तीन आ गया। तो अब ये इसका आप, आप क्या कर दीजिए, इसको इनको मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो यहाँ कर लेते हैं तीन पच्चीस पंद्रह और दशमलव लगा दीजिए, और तीन सत इक्कीस एक बाईस और तीन इक्यानवे तीन दो पाँच, माइनस का लगा दीजिए, और ये थ्री बचा ही है और ये भी माइनस थ्री, फिर इनका मल्टीप्लाई कर दिए तीन पच्चीस पंद्रह, तीन दूनी छः एक सात, तीन इक्यानवे तीन पॉइंट लगा दीजिए। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, तो सॉल्व करने पर ये माइनस माइनस ऐड करके फोर्टी हो जाएंगे, five two point five minus का फोर्टी माइनस का फाइव, तो ये सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका ट्वेल्व आ जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, छत्तीस का option number two twelve answer आ जाएगा। आइए अगला देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, एक बाग में वृक्षों में नीम के वृक्षों की संख्या एक छठा भाग है, आधे वृक्ष अशोक के हैं और शेष यूकेलिप्टस के हैं। यदि नीम के वृक्षों की संख्या पाँच है तो बाग में यूकेलिप्टस के कितने वृक्ष हैं? तो देखिए इसको आप कर लीजिए, तो कह रहे हैं कि पाँच, तो पाँच टोटल निकाल लीजिए, पाँच गुणे छः कर दीजिए तो टोटल आपके वृक्ष हो जाएंगे, तो तीस टोटल वृक्ष हो गए। अब कह रहे हैं कि अब कह रहे हैं, आधे वृक्ष अशोक के हैं, तो इस तीस में दो से डिवाइड कर देंगे, आधा यही हुआ, तो पंद्रह जो है आपके अशोक के हो गए। अब देखिए कुल टोटल तीस हैं, जिसमें से पाँच एक पाँच आधे, ये देखिए पाँच नीम के हैं, तो पाँच जो हैं नीम के हो गए, टोटल तीस थे, और पाँच नीम के और पंद्रह अशोक के आ गए तो पंद्रह बीस हो गए, तो बीस इसमें से माइनस कर दीजिए तो किसका बचेगा, यूकेलिप्टस का बच जाएगा, तो दस, इसका आंसर कितना हो जाएगा दस। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Thirty eight, thirty eight question देखिए, करें एक रेलगाड़ी दिल्ली से उनतीस अगस्त दो हज़ार नौ को छः बज सोलह बज के तीस मिनट बजे प्रस्थान करती और अपने गंतव्य स्थान पर इकतीस अगस्त को आठ पैंतालीस पर बजे पहुंचती है। इस यात्रा का कुल समय निकालना है। देखिए कुल समय निकालना है तो उनतीस अगस्त से तीस अगस्त तक आप निकालेंगे तो कुल चौबीस हो जाएगा, चौबीस आवर्स हो जाएगा, चौबीस घंटे हो जाएगा। फिर अगर तीस अगस्त से सोलह तीस तक निकालेंगे चौबीस हो गया। फिर तीस अगस्त सोलह तीस से तीस अगस्त दो तीस अगस्त चौबीस घंटे तक निकालेंगे तो आपका समय सात घंटे तीस मिनट हो जाएगा। फिर तीस चौ तीस चौबीस से सात फिर आठ पैंतालीस से निकालेंगे तो आठ घंटा पैंतालीस मिनट ये ही बचेगा, तो आठ इसमें और जोड़ दीजिए, आठ पैंतालीस, तो कुल मिला के आपका हो जाएगा चार जोड़ के जोड़ेंगे तो ये आंसर नंबर फोर हो जाएगा, चालीस घंटे पंद्रह मिनट पूरा आप जोड़ेंगे तो आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए ट्वेंटी नाइन, निम्नलिखित में किसमें लंबाइयों को घटते क्रम में व्यवस्थित किया गया है? तो ये ऑप्शन में है आपका, तो इसको हम मिलीमीटर, डेकामीटर, सेंटीमीटर, इसको हमको क्या करना पड़ेगा, बदलना है। देखिए तो, तो एक डेसी मीटर इक्वल टू हो जाएगा टेन हंड्रेड मिलीमीटर, ठीक है। इसी प्रकार एक सेमी में, एक सेमी में बराबर होता है टेन मिमी मिलीमीटर, तो एक मीटर में, एक मीटर में, एक मीटर में बराबर वन थाउजेंड मिमी। इतना आपको याद रखना है, इतना आपको याद रखना है कि एक डे, एक डेसीमीटर इक्वल टू हंड्रेड मिमी और एक सेमी बराबर टेन मिमी और एक मीटर बराबर वन थाउजेंड मिमी मिमी इतना आप हो गया, ठीक, इतना आपको याद रखना। अब इसी को आपको सबको एक यूनिट में चेंज कर लीजिए। अब पीछे हम आते हैं, चलिए देखिए, तो सबको मिलीमीटर में हमको चेंज करना है। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी चेक करते हैं, तो ये तो मिलीमीटर में से हमको बदलने नहीं, इसे ये कामा से लेके अस्सी डे, डेकामीटर्स और एट सेंटीमीटर को चेंज कर लेंगे। तो एट्टी इंटू अभी हंड्रेड होता है, इस पे रखेंगे, प्लस लगाएंगे, एट इंटू टेन लिखेंगे, तो ये आपका हो जाएगा eight zero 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 plus का एट जीरो, इसको ऐड कर दीजिए तो एट जीरो एट जीरो हो जाएगा। तो ये हो गया। ऐसे इस, इस, इसे भी अगला भी चेक करिए, हंड्रेड इंटू सेंटीमीटर में टेन, टेन प्लस का एट मिलीमीटर ऐड कर देंगे तो एट जीरो जीरो एट हो जाएगा। यहाँ लिख ले रहे हैं eight zero zero eight zero zero eight हो जाएगा। तो इस प्रकार, तो ये आपका, तो ये आठ सौ मीटर, ये आपका यही वाला ऑप्शन चौथा नंबर हो जाएगा। इसी तरह से आपको सब बदल लेना है मिलीमीटर में, तभी होगा। तो ये आपका लंबाई के घटते क्रम में आ जाएगा जोड़ के। अब ये ए, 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 आठ से इसमें एट है, एट, एट है, एट मीटर है, तो इसको वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये भी मिलीमीटर में चेंज हो जाएगा। तो ये वाला भी, तो इस प्रकार ऑप्शन इस उनतालीस का वन नंबर हो जाएगा। ये सब पैमाना याद करना पड़ेगा इसमें। ये देखिए, कह रहे हैं कि एक अस्सी सेंटीमीटर लंबी तार को एक आयत के रूप में दिया गया है। यदि आयत की लंबाई तीस सेंटीमीटर है तो इसकी तो, तो लंबाई ही उसका परिमाप होता है, तो एक सौ अस्सी रख दीजिए, परिमाप बराबर होता है टू ब्रेक ब्रैकेट में एल प्लस बी, तो एक सौ अस्सी इक्वल टू टू ब्रैकेट में ये आपको क्या चौड़ाई दी है, वृत्त दी है, तो एल निकालने कह रहा है तो तीस कर दीजिए, ठीक, तो काट लीजिएगा तीस, यहाँ पे कर लीजिए। चलिए। यहीं पे कर लीजिए। यहाँ देखिए thirty equal to one eighty, one eighty equal to two bracket में एल प्लस थर्टी। यहाँ लिख रहे थे तो, तो मिल जा रहा था ऑप्शन, तो यहाँ नीचे कर दे रहे हैं थर्टी है, तो ये नाइन्टी हो जाएगा, काट दीजिए, नाइन्टी हो गया equal to L plus thirty. जब इधर घटाएंगे तो साठ आंसर आ जाएगा, पूरा करने की जरूरत नहीं, सिक्सटी हो जाएगा। तो उसकी तार की लंबाई उसका परिमाप है और आपकी वृद्धि है, और आयत का परिमाप बराबर होता है टू ब्रैकेट में एल प्लस बी, मतलब length and length plus breadth, लंबाई प्लस चौड़ाई, इससे आ जाएगा। आइए नंबर फोर्टी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो फोर्टी नंबर तो इसमें आपको कह रहा है कि कक्षा दो के छात्रों को चौवालीस लिखने के लिए कहा गया, तो कुछ तो कुछ ने चार सौ चार लिखा। अध्यापक के रूप में आप इसको कैसे संबोधित करेंगे, तो इन्हें आप किस प्रकार संबोधित करेंगे, तो ये उन्हें मूर्त पदार्थ के विनिमय नियम से समझाएंगे। इनको जैसे टू हैं तो इसको दो भाग, दो, दो बराबर भागों में बांट देंगे, तो ये टू टू ये फोर्टी फोर हो जाएगा, फोर्टी फोर हो गया, इसके विनिमय पे हमको समझा देना। Question number forty two, question number forty two कह रहे हैं गणित के प्राथमिक पाठ्यक्रम में प्रचल प्रतिचित्र प्रतिचित्र का परिचय देने का मुख्य प्रयोजन है। कहने कि त्रिविम विचार क्षमता को प्रोत्साहन देना, अनुपातिक विवेचन को प्रोत्साहित देना, विषय को सरल व रुचिकर बनाना, संख्याओं को नीरसता से समाप्त करना। तो ऑप्शन नंबर इसका तीस ए बी सही हो जाएगा, जिसमें से ए नंबर त्रिविम विचार क्षमता को प्रोत्साहन देना और अनुपातिक विवेचना को प्रोत्साहन देना, तो ये ऑप्शन बयालीस का ए और बी सही हो जाएगा, जिसमें से तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री करें एनसीएफ राष्ट्रीय पाठ्यचर्या 2005 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन से विषय प्राथमिक विद्यालय में गणित पाठ्यक्रम का भाग नहीं कह रहे हैं? तो आपका ये अनुपात नहीं है, ये चौपड़ है, समिति है, प्रतिरूप है, तो इसमें अनुपात नहीं है। तो ये तीनों याद रखना कि एनसीएफ राष्ट्रीय पाठ्यचर्या, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या, तो अनुपात इसमें से नहीं है और ये तीनों हैं, तो नहीं वाला पूछा है तो ऑप्शन चार हो जाएगा तैतालीस का। देखिए चौवालीस नंबर कह रहे सूत्र का प्रयोग किए बिना अध्यापक निम्नलिखित में से प्रधानों को शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग प्रयोग यह दर्शाने के लिए कर सकता है कि विभिन्न आयामों वाले दो दो आयतों का क्षेत्रफल समान होगा। तो इसमें आपको, तो इसमें बी और डी देखिए ग्राफ पेपर ये वाला हो जाएगा बी नंबर और डी टाइटल। तो तो ये जो शिक्षण अधिगम सामग्री का प्रयोग है, इसे हम जिसे टी एल एम एस जिसे निर्देशात्मक से सहायक के रूप में भी जाना जाता है। शिक्षण अधिगम अधिगम से गतिविधियों को शुरू करने से पहले उसके द्वारा तैयार किए गए शिक्षण उद्देश्य को प्राप्त करने में एक शिक्षक की सुविधा प्रदान करता है। इसका मतलब है शिक्षण अधिगम शिक्षण अधिगम सामग्री का। तो इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा चौवालीस का। क्वेश्चन नंबर देखिए फोर्टी फाइव। कह रहे निम्न गणित में उप, उपलब्धि कम होने के कारण क्या हो सकते हैं? तो फोर्टी फाइव का आपका ये हो जाता है दूसरा नंबर, सामाजिक संस्कृत और पृष्ठभूमि। तो आज इसको दो पार्ट में करेंगे, कुल तीस क्वेश्चन है, पंद्रह क्वेश्चन हो गए हैं। अगले पार्ट में इसके पंद्रह क्वेश्चन आपको करा देंगे और।
देखिए, इसे करके जाइएगा ताकि एक आध दो क्वेश्चन इसमें से आपको रिपीट हो जाए और परीक्षा में देखते मान आपको मिल जाए और आपका समय भी बच जाएगा। आशा करता हूँ ये आपको पसंद आया है और पसंद आया तो हमारे चैनल को शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।